Hello everyone, welcome to physicsaholics, I am Prateek Jain और आज हम लोग बात करने वाले हैं उन बच्चों के लिए जिन जो बच्चे अभी class 12th में हैं और जिनको अभी दो महीने बाद है ना अप्रैल में अपने boards एग्जाम देने हैं, और जो बच्चे साथ में या तो आईआईटी JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं या NEET की प्रिपरेशन कर रहे हैं ना, या फिर और भी बच्चे हो सकते हैं जो अपनी 2023 के लिए प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहे हैं और वो परेशान है कि सर हम boards और स्कूल को मतलब boards एग्जाम्स जो हमारे आने वाले हैं और अपनी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन को साथ में कैसे करेंगे ना, और क्या हम अभी लास्ट टू मंथ अगर boards की प्रिपरेशन स्टार्ट कर देंगे तो इससे हमारी JEE NEET की प्रिपरेशन पे क्या फर्क पड़ेगा, या फिर हम किस तरीके से करेंगे हमारी प्रिपरेशन पे कोई फर्क ना पड़े ना, क्योंकि दोनों ही चीजें हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो इसके बारे में हम बात करेंगे। ये छोटा सा वीडियो होने वाला है, आई थिंक फाइव टेन मिनट्स का, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले ध्यान रखना, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जो बच्चे इंस्टाग्राम पे हैं वो मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। Telegram is the most important thing, क्योंकि जो भी रिसेंट अपडेट्स हैं वो telegram पे मिलते हैं। तो NEET वाले NEET को ज्वाइन कर लें, आईआईटी JEE वाले आईआईटी JEE का ज्वाइन करें, है ना। और physicsaholics की वेबसाइट चेक कर लेना, मैं बता चुका हूँ, you will find lots of quality free content, है ना, with video solution everything, when you will go you will see, है ना। एंड सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट तो वही unacademy है, क्योंकि मैं unacademy पे बहुत सारी free live classes लेता हूँ। लगभग हर मंथ में अराउंड ट्वेंटी free live classes लेता हूँ आईआईटी JEE और NEET aspirants के लिए, जहां पे मैं तुमसे डिस्कस करता हूँ ना तुम्हारी प्रॉब्लम्स, है ना, जो भी तुम्हारी दिक्कतें आ रही हैं अपनी प्रिपरेशन के रिगार्डिंग, तुम आके पूछ सकते हो, मुझसे डायरेक्टली बात कर सकते हो। यहाँ तक कि unacademy पे एक फीचर है रेज हैंड फीचर, है ना, तो वहां पे हम वॉइस चैट भी करते हैं, ठीक है। तो जो भी बच्चे unacademy पे मुझसे आके पढ़ना चाहते हैं वो unacademy पे सब्सक्रिप्शन भी ले सकते हैं। My referral code is physics live, है ना, ठीक है। और बाकी आ, आ, मुझे unacademy पे फॉलो जरूर कर लेना, है ना। इन सारी चीजों की लिंक्स हैं जो, इन सारी चीजों की लिंक्स तुम्हें इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। चलो यार स्टार्ट करते हैं फिर अपना वीडियो। हाँ भाई, तो क्या करें ना, क्या करें कि भाई है ना, सबसे पहला तो क्वेश्चन होता है कि सर अगर हम JEE NEET की तैयारी चालू कर देना, चाहे वो बच्चा इलेवेंथ में एंटर कराओ चाहे ट्वेल्थ में एंटर कराओ, जब स्टार्टिंग में एंटर करते हुए डर लगता है कि सर अगर हम JEE या NEET की कोचिंग कर रहे हैं तो क्या हमारी boards की तैयारी कैसे होगी, फिर हम कैसे करेंगे, boards कैसे देंगे ट्वेल्थ में जाके, क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे। तो इस चीज को तो यार एक तरह से बहुत अच्छे समझो, ये जो डर है ना तुम्हारा, इंडीड ये क्वेश्चन सिर्फ साइकोलॉजिकल फियर है, ये एक्चुअल में प्रॉब्लम है ही नहीं, है ना। मैं बताता हूँ क्यों ना, तुम कहोगे सर आप बोल रहे हो कि हमारा डर मतलब बेमतलब है। हाँ भाई बेमतलब है। बात यह है कि अगर तुम JEE या NEET की प्रिपरेशन कर रहे हो, एक अच्छी कोचिंग में पढ़ रहे हो, तो वो तीन सब्जेक्ट तुम्हारे हंड्रेड परसेंट तैयार होते हैं, है ना। या फिर जो बच्चे जैसे मुझसे भी पढ़ रहे हैं JEE के बैचेस में या NEET के बैचेस में, तो अगर तुम मुझसे इलेवन ट्वेल्थ के बैचेस में पढ़ रहे हो तो तुम्हारे उस एग्जाम की प्रिपरेशन के साथ जो ट्वेल्थ के boards में जितना भी आता है वो भी फिजिक्स का हम पूरा पोर्शन साथ में कवर करते हो, किसी भी अच्छी कोचिंग में वो कवर कराया जाता है तुम्हारा। तुम्हें ये चीज समझनी है। तो जब तुम JEE और NEET की प्रिपरेशन कर रहे हो तो तीन सब्जेक्ट की तुम्हारी हंड्रेड परसेंट boards की प्रिपरेशन हो चुकी है। चलो हंड्रेड परसेंट नहीं, मैं नाइनटी नाइन परसेंट बोल दूंगा, क्योंकि एक परसेंट तुम्हें वो रिटन टेस्ट की प्रिपरेशन करनी होती है, जो कि इतनी बड़ी चीज नहीं है। देखो भाई, अगर तुम्हारे टेंथ क्लास में एटी परसेंट ऊपर नंबर आए हैं ना मतलब, तो फिर तुम्हें परेशान होने की जरूरत नहीं है। तुम्हें पता है कि boards एग्जाम में कितना लिखना होता है, जितना लिखते हो उतना नंबर मिलता है, वो सारे तरीके तुमको ऑलरेडी आते हैं। तो बस एंड में तुम्हें बस वही लिखने है, लिखने वाली चीज करनी, वो कैसे करनी वो भी मैं बता दूंगा। बाकी तुम्हें सब्जेक्ट पूरा आता है, ये ध्यान रखो अगर तुमने ढंग से कोचिंग करी है तो, ठीक है। अगली चीज है ना, अब तो एंड में जब तुम्हारे लास्ट के एक दो महीने बचेंगे तब तुम्हें क्या करना है, जैसे अभी बचे हैं, जैसे जो neet 2022 या फिर jee 2022 एस्पायरेंट है, है ना, उनका बिल्कुल boards एग्जाम आई गया है, तो वो क्या करें, है ना, और कैसे करें कि भाई उनकी नीट और JEE की प्रिपरेशन पे भी कोई फर्क ना पड़े ना, तो क्या कर सकते हो उसके लिए। देखो सबसे पहले तो देखो boards एग्जाम के लिए कुछ हटके नहीं करना तुम्हें, अगर तुमने अभी तक पढ़ाई करी हो तो तुम्हें सब कुछ ऑलरेडी आता है, ठीक है, और नहीं भी करी तब भी तुम्हें यही करना पड़ेगा, क्योंकि बंदा तो boards भी चला जाएगा तुम्हारा, है ना, ठीक है। तो जिन्होंने पढ़ाई करी उनको भी यही करना है, जिन्होंने नहीं करी उनको भी यही करना है, है ना, ठीक है। तो देखो सबसे पहले तो तुम्हें भाई तीनों सब्जेक्ट में एनसीईआरटी की भाई रीडिंग मान लेनी एक बार, है ना। जो मैथ्स है, मैथ्स में नहीं, मैथ्स में तो मैथ्स वालों की तो हंड्रेड परसेंट ऑलरेडी तैयार होती है, जो JEE की प्रिपरेशन कर रहे हैं उनकी मैथ्स तो हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर्ड है, हंड्रेड परसेंट प्रिपेयर्ड है उनकी तो, है ना। फिजिक्स केमिस्ट्री में हल्का सा तुम्हें देखना पड़ता है ना, और जो बायो दे रहे हैं नीट वाले उनको बायो में देखना पड़ेगा। तो भाई एक बार तो एनसीईआरटी की अच्छे से रीडिंग मार लेना, और इसमें तुम्हें समय नहीं लगेगा, याद रखना। एनसीईआरटी तुम्हें कभी, जैसे फिजिक्स की बात करें तो वो इसलिए नहीं पढ़नी, सीखने के लिए नहीं पढ़नी है, क्योंकि उसमें इतनी डिटेल में नहीं दिया कि उसको पढ़ के तुम सीख पाओ, है ना। तुम्हें पहले से ऑलरेडी आता है, क्योंकि तुमने कोचिंग में पढ़ा है, तुम्हें सारे टॉपिक्स ऑलरेडी आते हैं, तुमने उस पर बहुत सारे क्वेश्चन करे हुए, बस तुम एक बार अब रीडिंग मार रहे हो ताकि तुम्हें आइडिया हो जाए थ्योरी कैसे लिखना है, उसकी टर्मिनोलॉजी का आइडिया हो जाए ना, क्योंकि जो एनसीईआरटी में दिया तो वही जाके छाप दो, सीधा सा रूल होता है नंबर लाने का ना, ट्वेल्थ में नंबर लाने का सीधा सा यही रूल है, ठीक है। तो उसकी एक बार थ्योरी की भाई रीडिंग मार लो, है ना, ठीक है। अगली चीज एनसीईआरटी के भाई क्वेश्चन सॉल्व कर लो ना, जो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी ऑफकोर्स है ना, अगर तुमने अब तक नहीं करे हैं सॉल्व तो जो एग्जाम्पल है एक्सरसाइज वगैरह उनको सॉल्व कर लो, जितना हो रहा है उतना कर लो सॉल्व, है ना, ठीक है। अब एक चीज बताएँ, है ना, इसमें अब तुम लोगों को कई, कई लोगों को लगेगा सर अगर हम लास्ट के दो महीने ये कर रहे हैं तो सर हमारे फिर कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन छूट गई। अरे यही तो सबसे बड़ी गलती है भाई, इसके साथ तुम्हारे नीट और JEE मेन की प्रिपरेशन साथ में हो रही है, तुम्हारी प्रिपरेशन छूटी नहीं है। तुम समझो जब तुम एनसीईआरटी के एग्जाम्पल्स कर रहे हो, थ्योरी पढ़ रहे हो, यही तो तुम्हारी, तुम्हारे कॉम्पिटेटिव एग्जाम का भी तो यही सिलेबस है, तुम्हारी प्रिपरेशन साथ में चल रही है, तुम्हें यह समझना है कि दोनों की प्रिपरेशन अलग-अलग है ही नहीं, बस हल्का सा डिफरेंस है, वो लिखना पड़ेगा उस एग्जाम में जाके, boards एग्जाम में, वो बस हल्का सा एक डिफरेंस है। बाकी जब तुम ये दोनों चीजें करोगे तो तुम्हारी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की हंड्रेड परसेंट प्रिपरेशन चल रही है, तुम्हारी प्रिपरेशन छूटी नहीं है, समझो। जरूरी नहीं है मॉड्यूल से कर जाए, इसके साथ भी तुम्हारी प्रिपरेशन हो रही है, तो तुम्हें ये समझनी ही नहीं कि दोनों चीजें अलग-अलग चल रही है। भाई दोनों चीजें एक साथ चलती है, तुम एक ही प्रिपरेशन करते हो, दूसरे की अपने आप हो जाती है। बात समझ में आ रही है ना? तो, तो ये करो तो तुम्हारा भाई इसके बाद तो फिर boards में कुछ बचता नहीं है ऐसा कि जो तुम्हारा नहीं होगा ना, ठीक है। तो ये मत सोचना, कई लोगों के मन में डाउट आता है will last two months of board exam affect my JEE NEET preparation? No, अगर तुम सही ढंग से प्रिपरेशन कर रहे हो नहीं, इट विल बूस्ट, वो तुम्हारे उल्टे JEE और नीट में भी नंबर बूस्ट करने वाले हैं। बस तुम्हें अपने स्कूल वगैरह में जाके जो तुम्हारे मॉक टेस्ट वगैरह होते हैं भाई वो थोड़े मॉक टेस्ट देने हैं, उसकी प्रैक्टिस तुम्हें करनी है। ये एक्स्ट्रा इसलिए मैं एक परसेंट बोलूंगा कि JEE NEET के साथ तुम्हारी नाइनटी नाइन परसेंट प्रिपरेशन होती है, ये सिर्फ एक परसेंट से ज्यादा पार्ट नहीं है। ये तुम्हें दो तीन बार बस मॉक टेस्ट वगैरह दोगे तुम्हें समझ में आ जाएगा क्या गलती करो, हो जाता है। मतलब हर साल बच्चे यही करते हैं। और मैं एक चीज बता दूं, जो बच्चे कोचिंग्स कर रहे होते हैं वही ट्वेल्थ एग्जाम में भी टॉप मार रहे होते हैं हर साल, ठीक है। तो ठीक है, ये बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है, मतलब इसमें कुछ है ही नहीं, ये एक्चुअल में सिर्फ तुम्हारा दिमाग का डर है। अगर तुम्हारी JEE और नीट की प्रिपरेशन हुई है तो तुम्हारी ये प्रिपरेशन हो चुकी है। हाँ, अगर वहां पे कुछ टॉपिक छूटा है, जैसे तुमने कहा कि सर हमारा इलेक्ट्रोस्टैटिक वहां पर भी छूटा हुआ है, तो हाँ भाई फिर तो यहाँ पर भी छूटा हुआ है, तो ठीक है, इन, उस केस में भी अभी तुम्हें यही करना है ना, एनसीईआरटी पढ़ो, उसके क्वेश्चन सॉल्व करो, ठीक है। और बहुत सारे यार न्यूमेरिकल भी आती है ना, बाकी थियरी आती है। तो I think, uh, it, uh, it clarifies, uh, your doubt. अगर इसके अलावा भी कोई क्वेरी है तो कमेंट में लिख सकते हो ना, ठीक है।
तो ठीक है भाई, बाय बाय। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर देना, और तुम्हें लगता है कि अगर ये हेल्पफुल था तुम्हारे किसी दोस्त के लिए हेल्पफुल हो सकता है तो उनके साथ शेयर कर देना। चलो bye bye guys, see you.